Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आइए जानते हैं कि आपके पार्टनर की current feelings आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर क्या है। आज आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचने वाले हैं, इस रिलेशनशिप को लेके आपके पार्टनर का थॉट प्रोसेस आज किस तरह का होगा। आइए जानते हैं आपके पार्टनर आज आपके बारे में, इस रिलेशनशिप के बारे में क्या सोचने वाले हैं। आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है टेन ऑफ मटेरियल्स का कार्ड है, then is six of voices का कार्ड है, the next is queen of voices का कार्ड है, the next is five of voices का कार्ड है, the next card is five of materials का कार्ड है and bottom of the deck पर म्यूज ऑफ इमोशंस का कार्ड है। तो आज की जो ये एनर्जी है ये एक जनरलाइज्ड एनर्जीज है, सो वो आप सबके साथ कहीं ना कहीं रेजोनेट ज़रूर होंगी। तो यहाँ पर मैं आपके पार्टनर के कोई भी स्पेसिफिक ज़ोडिएक साइंस आपको नहीं बताने वाली हूँ, ठीक है। आपके पार्टनर जो हैं आज इस रिलेशनशिप के प्रति बहुत ज़्यादा इमोशनल रहने वाले हैं। उनके इमोशंस को वो कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। उनके इमोशंस उन्हें बार बार ट्रिगर करेंगे कि उन्हें आपकी तरफ को बढ़ना चाहिए और अब इस रिलेशनशिप में कोई डिले नहीं करनी चाहिए। लेकिन आपके पार्टनर तो आजकल एक दोहरी ज़िंदगी जी रहे हैं, एक ऐसी ज़िंदगी जहां पर वो आपके बिना नहीं रह पा रहे हैं, एक ऐसी ज़िंदगी और भी जी रहे हैं जहां पर वो किसी और के इन्फ्लुएंस में हैं। तो आज आपके पार्टनर के इमोशंस बहुत हद तक जीतते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। हो सकता है कि आज आपके पार्टनर आपको कॉल या मैसेज करें, ठीक है। आपके पार्टनर की एनर्जीज आपकी तरफ को चैनलाइज होती हुई आज मुझे नज़र आ रही हैं। आपके पार्टनर बिल्कुल प्रैक्टिकल होकर आपकी तरफ को बढ़ने वाले हैं। आज आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा इस चीज़ को वोकलाइज करने वाले हैं कि उन्हें आपकी तरफ को बढ़ना है, उन्हें आपके साथ अपना रिलेशनशिप निभाना है। वो और ज़्यादा चीज़ों को डिले नहीं करना चाहते हैं, वो और ज़्यादा चीज़ों को पोस्टपोन नहीं करना चाहते हैं। उन्होंने अपनी लाइफ में कुछ गलत फैसले लिए, ऐसी चीज़ें वो थर्ड पार्टी को कह सकते हैं। आज ये थर्ड पार्टी भी तो फिर पीछे नहीं हटेगी। ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को बैक स्टैब आज के दिन पर कर सकती है, आपके पार्टनर को एक ऐसी जगह पर उलझा सकती है जहां पर आपके पार्टनर ने सोचा भी ना हो। आज के टाइम पर जो आपके पार्टनर है वो काफ़ी ज़्यादा अपनी एनर्जीज में सॉर्टेड है, लेकिन ये थर्ड पार्टी आज आपके पार्टनर को बुरी तरह से उलझाने की कोशिश करेगी। आपके पार्टनर को सामने से तो कुछ नहीं कहने वाली है ये थर्ड पार्टी, लेकिन एनर्जीज का कुछ ऐसा निर्माण ये थर्ड पार्टी करेगी जिससे कि आपके पार्टनर आपकी तरफ को ना बढ़ पाए। मतलब उनका दिल पूरा होगा और ये थर्ड पार्टी उन्हें हाथ खींचकर पीछे की ओर करती हुई मुझे नजर आ रही है। और इस चीज़ में आप ये बात जानते हैं कि ये थर्ड पार्टी एक्सपर्ट है, आपके पार्टनर को ये पता है कि ये थर्ड पार्टी आपकी लाइफ में सिर्फ एक ड्रामा क्रिएट कर रही है, आपके पार्टनर की लाइफ में एक ड्रामा क्रिएट कर रही है, तो आपके पार्टनर एक डीक्लटरिंग एनर्जीज में रहने वाले हैं जहां पर वो इस थर्ड पार्टी को प्राथमिकता नहीं देंगे। और ये थर्ड पार्टी बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड है, अपने एक्सपीरियंस को ये थर्ड पार्टी इम्प्लीमेंट करने वाली है और आपके पार्टनर आपकी तरफ कैसे आ जाएं इस थर्ड पार्टी के होते हुए, ठीक है, तो ये थर्ड पार्टी डेफिनेटली उस चीज़ में एक्शन लेगी। तो यहाँ पर आज ये थर्ड पार्टी भी एक्टिव होती हुई मुझे नज़र आ रही है। यहाँ पर फाइव ऑफ मटेरियल्स का कार्ड है। आज आपके पार्टनर आपकी लाइफ में स्टॉकिंग तो ज़रूर करेंगे। आप अपने पार्टनर को पहले से बहुत सारी चीज़ें समझाते हुए आए हैं, आपके पार्टनर ने आपकी एक भी बात नहीं सुनी, उस चीज़ का पछतावा आज आपके पार्टनर को रहने वाला है। वो आपकी लाइफ में ताक झांक करने वाले हैं और ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर के पीछे पीछे भागती हुई नजर आ रही है। आपके पार्टनर को अपनी एनर्जीज में टैप इन करने की कोशिश करेगी, तो यहाँ पर खींचातानी की एनर्जीज ज़्यादा रहने वाली है, ठीक है। सो अपने पार्टनर की एनर्जीज को बचाने के लिए आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे बूस्ट पॉजिटिव एनर्जीज, जिसकी वजह से आपके पार्टनर एक डिप की एनर्जीज में ना जाए, ठीक है। ये चीज़ आप कर सकते हैं। ओके, कमेंट सेक्शन में boost positive energies with a heart sign ज़रूर लिखिएगा। आइए अब हम जानते हैं कि डिवाइन आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या गाइडेंस देना चाहते हैं आज इस रिश्ते को लेकर। डिवाइन की क्या गाइडेंस है आपके लिए, आइए जानते हैं। तो यहाँ पर है welcome abundance in your into your life. Divine आपको ये कहना चाहते हैं कि इस रिश्ते में ऐसा नहीं है कि प्रॉस्पेरिटी नहीं आ सकती है। अपने पॉइंट ऑफ व्यू को नेगेटिव मत बनाइए, चीज़ें एक अलग परसेप्शन से परसेप्ट कीजिए, अपना नज़रिया बदलिए, चीज़ें ठीक हो सकती हैं। आपको अपने इस रिलेशनशिप को हील करने की ज़रूरत है। इस रिलेशनशिप में, में ये जो बार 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 डिप आते हैं, इन्हें आपको रोकने की ज़रूरत है। आपके रिलेशनशिप में ये डिप क्यों आ रहे हैं, पहले तो ये समझना ज़रूरी है। उसके लिए डिटेल वीडियो मैं रात को साढ़े नौ बजे इसी चैनल पर पोस्ट करती हूँ, आप प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखा कीजिए, आपको उस वीडियो से बहुत ज़्यादा क्लैरिटी मिल सकती है, ठीक है। बाकी आप बहुत समझदार हैं, समझदारी से aaj ki energy को चैनलाइज कीजिएगा। Have a great day today. God bless you all. Take care of your health. See you soon.